नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
क्या शुभ नाम सर आपका?
सर मेरा Sunil Das नाम है और गांव कुकनवाली और कुछ वाया कुचामन सिटी Nagaur जिला राजस्थान से हूँ जी।
सर, Sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप किन देवी देवताओं की भक्ति करते थे?
सर पहले घर में जो परंपराएं चली हुई थी, जैसे बाबा रामदेव जी, बालाजी, केसरिया कंवर जी जो, और हमारे घर में एक पर ये जो होते हैं ये पितृ वगैरह, इनकी भी पूजा चलती थी, मंदिर बना हुआ था। तो ज़्यादा मैं बाबा रामदेव जी की भक्ति क्या करता था बचपन से ही। चार बार तो बाबा रामदेव जी के गया और वहाँ से इतना कुछ लाभ नहीं हुआ, लेकिन भक्ति की चाह खूब थी और उनकी एक जीवनी भी पढ़ी थी बाबा रामदेव जी की और उनके गुणगान किया करता था आरती वगैरह मंदिर के सामने बैठ के, लेकिन कुछ लाभ नहीं हुआ। जो एक चाह थी मालिक को पाने की कि अंतरात्मा के अंदर मालिक की मानसिक शांति मिले, शारीरिक सुख मिले, और घर के अंदर भी प्रेत वगैरह की बाधा थी, लेकिन उसे कुछ लाभ नहीं हुआ भगत जी।
सर, जैसे पहले आप बाबा रामदेव जी की, बालाजी की, केसरिया कंवर जी की और पितृ पूजा करते थे, तो इन सभी पूजाओं से आपको क्या लाभ मिला?
भगत जी लाभ तो ऐसा है कि पहले तो ये क्या घर में परंपरा बनी हुई थी और वही किया करते थे, लेकिन इनसे इतना लाभ, इतना कुछ लाभ नहीं हुआ, ना तो मानसिक शांति मिली, ना ही शारीरिक सुख हुआ, और घर में भी दुख रहता था और मेरे मम्मी और पापा जी और उनके भी प्रेत बाधा थी, इस कारण इनसे लाभ तो कुछ भी नहीं मिला भगत जी।
सर, sant rampal ji maharaj जी की शरण में कैसे आए आप?
सर sant rampal ji maharaj की शरण में दास जयपुर से बीएसटीसी कर रहा था, जो थर्ड ग्रेड टीचर का डिप्लोमा होता है। उसके अंदर जब फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम दे के घर लौटा तो घर में घर में मेरे कमरे के अंदर ये मालिक की ज्ञान गंगा पुस्तक रखी हुई थी। तो दास ने पढ़ा उसको, तो मेरे को ऐसा लगा जैसे कि झटका सी लगा कि ये ये कैसा ज्ञान है, लेकिन अंतर आत्मा के अंदर भी समा गया था ये ज्ञान कि ये ज्ञान अलग ही है। तो दास ने इसके बारे में जब वो मेरे घर से छोटा भाई आया, उससे पूछा कि ये आपको पुस्तक कहाँ से मिली, तो उन्होंने बताया था कि ऐसे ऐसे सेवा आई थी और उन्होंने ये ज्ञान गंगा मैंने दस रुपये में खरीद ली थी। और मैं दास ने दो तीन दिन में पढ़ा और चार चौथे पाँचवें दिन मालिक के वहाँ पे सतलोक आश्रम बरवाड़ा पहुँच गया।
सर, sant rampal ji maharaj जी की शरण में जाने से आपको क्या लाभ हुआ?
सतगुरु रामपाल जी महाराज की शरण में जाने से लाभ तो सर्वप्रथम ये होता कि मालिक का शास्त्र के अनुसार ज्ञान मिला और हर शास्त्र से ये प्रमाणित कर दिया कि मालिक का सब सदगुरुओं का पवित्र ज्ञान है। और दूसरी मानसिक लाभ हुआ और शारीरिक लाभ ये हुआ कि मेरे ओपन डेस्क थी जो पहले एक साल से मुसीबत झेल रहा था, गैस की प्रॉब्लम रहती थी पेट के अंदर, तो मालिक के आशीर्वाद मात्र से ही ठीक हो गया दास। और जो घर के अंदर प्रेत बाधा थी वो मालिक की रजा से वो भी ठीक हो गई।
सर, जब आप सतलोक आश्रम बरवाला जिला हिसार में जाते थे तो आपको कैसा महसूस होता था?
भगत जी जब फर्स्ट बार गया तो ऐसा लगा था कि जैसे कि पहले ये जगह दास ने देखी भी है, और जब वहाँ की व्यवस्था देखी, वहाँ पे भक्तों को देखा, वहाँ का व्यवहार देखा ऐसा, और वहाँ पे खाने पीने ठहरने की व्यवस्था देखी, तो ऐसे लगता था कि यहाँ पर कोई चीज़ की कमी नहीं है। जैसे कोई स्वर्ग से भी बढ़कर मालिक ने ऐसा व्यवस्था बना रखी थी सतलोक आश्रम बरवाला के अंदर, और जो वहाँ पर व्यवस्था है वो कहीं पर भी नहीं है सतगुरु रामपाल जी महाराज के चरणों में।
सर, भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
दास की तरफ से तो ये संदेश है कि अपन को मानुष जन्म बहुत दुर्लभ से मिलता है और आज किसी को भी कोई भ्रमित नहीं कर सकता, सब शिक्षित है। तो अपन परंपराओं को ना निभाकर अपन को सर्वप्रथम ये देखना चाहिए कि अपना धर्म क्या कहता है। जैसे कि जो कोई भी भाई बहन हिंदू धर्म में है, मुस्लिम धर्म में है, तो अपन को जो शास्त्र दे रखे हैं मालिक ने, गॉड गिवन है, उनको पढ़ो, उनको देखो, समझो, शिक्षित समाज है, और फिर खुद निर्णय करो कि किस भगवान की भक्ति करनी चाहिए और किसकी नहीं करनी चाहिए। सतगुरु रामपाल जी महाराज ने पवित्र पुस्तक ज्ञान गंगा अपने हाथों में दी है, तो उसको पढ़ो और उनके हर सदग्रंथ से मिलान करो। अगर कोई भी रत्ती भर भी अगर उसके अंदर झूठ है तो मिलाओ, और, और अगर झूठ है तो किसी गुरुजी के पास में वापस उनका संदेश पहुंचाओ कि भाई यहाँ पे गलत है। दास को तो ऐसा कभी नहीं लगा कि भाई उन्होंने कुछ भी गलत बोला है, और सर्व प्रमाणित करके बताया कि कबीर इज़ गॉड. आज के इस युग में अगर कोई भी सतभक्ति जो संत दे रहे हैं तो वो सतगुरु रामपाल जी महाराज है, और उनके शरण में आओ और अपना कल्याण करवाओ। जो साधना टीवी पर रोजाना satsang आता है उन पे जानकारी लो और वहाँ से नामदान स्थल की जानकारी लेके अपना मोक्ष कल्याण करवाओ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
सत।